पीडिपी चीफ महबूबा मुफ्ती ने केंदर की बीज़पी सरकार को आड़ेहात हो लिया। महबूबा ने अध्यादेश की तुलनाद जमू कश्मीर से 370 हटाने जैसे हालात से करती। आड एक água पिए।नी सिर्ण हषालाडे से असे बीज़पी सिर्ण म如此 अःए कि अष्या है। ने की आडिप्ती कि फ्लाव्ति आडिटार्वू nahar भोले कि उशन की दो्रेश का इंशी 19 when we were disempowered government was disempowered people were disempowered everybody thought you know it's a muslim majority state and you know since bjp is against muslims and it's going to be maybe it brings a solution to the kashmir issue kashmir problem but it's not happening that way rather the kashmir problem has been complicated nitish ke vipakshi ekta ke mission पर bjp नेता रवी शंकर प्रसाद ने तंज कसा और कहा कि नितीश पहले बिहार को संभाले 24 में कोई vacancy नहीं है यह आप केज रिवाल जी को नहीं बुलाया गया ममता जी खुद नहीं गई केसी आर खुद नहीं गये तेलंगना के चीफ मिनिस्टर नवीन पतना को तो बुलाया ही नहीं गया तो कैसी अपोजीशन की एकता है और नितीश बाबु घूम रहे हैं तो घूमे कुछ होने वादा नहीं है क्योंकि 24 में कोई vacancy नहीं है और मैं नितीशी से आगर करूंगा रोजा बार खोलता हूं तो कभी यहां गोली कभी यह मारा गया कभी वो मारा गया नितीश बाबु हिंदुस्तान खूग घूमिये बैंग्रोज दिल्ली तक थोड़ा बिहार को भी समा दिये कल से श्रीनगर में जी ट्वंटी समिट होने जा रही है पूरी दुन्या की नजार इस पैठक पर है इस भी जी ट्वंटी समिट को लेकर पीडिपी चीफ महभूबा मुफ्ती ने बड़ा बयान दिया जी ट्वंटी समिट को लेकर महभूबा मुफ्ती ने बीजपी पर निशाना साधा मैं बूबा ने कहा कि G20 पूरे देश का इवेंट है लेकिन BJP ने इसे हाइजेक कर लिया है G20 के लोगों को कमल के फूल से बदल दिया है G20 का लोगों देश से जुड़ा होना चाहिए था ये पूरे देश का इवेंट है ये किसी पार्टी का इवेंट नहीं है ये सार्क देशों का सम्मिलन इस वर शोंगे मैं लोगे करने के लिए सर्च करें इन्डिया तीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या अब स्टोर पर